हेलो एवरीवन, आज मैं बात करने वाली हूँ POLICY BAZAAR की और tata aig की, जिसकी policy मैंने POLICY BAZAAR से ली थी लास्ट ईयर अक्टूबर में। तो मैंने थर्टियथ अक्टूबर को ये policy ली थी, जैसा कि आप ये स्क्रीनशॉट में देख पा रहे हो। तो ये मैंने फोर मंथ्स की ली थी, जिसका प्राइस था सात हज़ार छः सौ सोलह रुपये और सम इंश्योर्ड था एक लाख डॉलर। तो जब ये policy फोर मंथ्स के अंदर ख़त्म होने वाली थी तो मैंने आ, वापस POLICY BAZAAR को ईमेल लिखा कि I want to extend this policy और इसके दो महीने के चार्जेस कितने होंगे या फिर तीन महीने के, क्योंकि मुझे एग्जैक्टली पता नहीं था मैं कब वापस आने वाली हूँ। तो इसके इमीडिएटली बाद मुझे वो वाला ईमेल आ गया जिसमें लिखा रहता है कि आपका जो ईमेल है वो हमें मिल गया है, एक्नॉलेजमेंट टाइप। उसके बाद उनका ईमेल मुझे आया जिसमें उन्होंने लिखा था कि ये फॉर्म आप भर के भेज दो एक्सटेंशन के लिए। तो मैंने थर्टी फर्स्ट को वो फॉर्म भर के उनको वापस भेज दिया। उसके बाद में फिर से वही ऑटो जनरेटेड ईमेल आया था कि thank you, we have received your email acknowledgement के तौर पे उन्होंने मुझे ईमेल भेज दिया था। उसके बाद में मुझे सेकेंड फरवरी तक कोई भी उनकी तरफ से रिप्लाई नहीं आया था, तो मैंने उन्हें वापस से ईमेल किया लिख के कि any update on my request. ये भेजने के बाद फिर से वही ऑटो जनरेटेड मेरे पास ईमेल आ गया था। तो अभी तक जितनी भी कॉन्वर्जेशन हो रही थी उसमें कुछ भी पर्सनल टच नहीं था, हालाँकि नाम नीचे ज़रूर लिखा रहता था किसी एग्जीक्यूटिव का, बट वो सारे ऑटो जनरेटेड ईमेल जैसा ही लगता था। फिर उसके बाद में थर्ड जनवरी को फिर से मेरे पास एक ईमेल आया, उसमें लिखा हुआ था कि आप अपना करंट ट्रिप का ट्रैवल टिकट या फिर पासपोर्ट कॉपी भेज दो जहाँ पर डिपार्चर का स्टैम्प हो, ठीक है। एंड उसमें ये भी लिखा हुआ था कि प्रिंटेड एंड जो आपके पासपोर्ट का फर्स्ट पेज है वो भी भेजना है साथ में। तो ये भेजने के बाद मैंने दोनों फ़ोटो पासपोर्ट की और प्रूफ ऑफ ट्रैवल उनको भेज दिया, जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है स्टैम्प भी है और पासपोर्ट का फर्स्ट पेज भी है। लेकिन उसके बाद में मैंने ये थर्ड फरवरी को भेजा था, फिर से मेरे पास वही ऑटो जनरेटेड ईमेल आ गया जैसे ही मैंने भेजा। उसके बाद में जब मैंने वो भेज दिया तो मुझे वहाँ से ईमेल आया कि आपका जो केस है वो भेज दिया है फर्दर एक्सटेंशन के लिए, तो आप वेट करो। फोर्थ को उनका ईमेल आने के बाद मैंने वेट किया कि वहाँ से कुछ अपडेट आएगा, लेकिन वहाँ से कुछ अपडेट आया नहीं। तो एट्थ को फाइनली मैंने उन्हें वापस ईमेल किया बोल के कि कोई अपडेट है क्या मेरे रिक्वेस्ट पे। उसके बाद में उन्होंने मुझे जो ईमेल किया आठ तारीख को ही, उसमें लिखा हुआ था this is to inform you that travel date from India is not mentioned on passport copy provided by you. ये मुझे समझ में नहीं आया कि उन्होंने ऐसे क्यों लिखा था, क्योंकि मैंने क्लियरली वो स्टैम्प उनको भेजा था जिस पे डिपार्चर डेट डली हुई थी। इसके बाद मैंने उनको रिप्लाई किया कि आपको जो मैंने ईमेल भेजा उसमें क्लियरली स्टैम्प में लिखा हुआ है कि थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को मैंने डिपार्चर किया है। एंड मैंने उनसे ये भी पूछा कि please explain what is not visible so that मैं वो दोबारा भेज दूँ उनको। उसके बाद दो दिन बाद फेब्रवरी टेन को फिर से मुझे ईमेल आया कि we acknowledge your email और हमने वो फॉरवर्ड कर दिया है इंश्योरेंस कंपनी को फॉर फर्दर एक्सटेंशन। दस तारीख के बाद मुझे फिर से कोई अपडेट नहीं मिला तो मैंने थर्टीन फरवरी को दोबारा उनसे पूछा एनी अपडेट ऑन दिस। इसके बाद फिर से वही मुझे ईमेल आ गया कि आपका जो भी केस है हमने फॉरवर्ड कर दिया है और आप वेट करो। और ये मुझे सेम डे ही आ गया था, मैंने अठारह को भेजा था तो अठारह को उनका रिप्लाई आ गया था ऑटो जनरेटेड टाइप। इसके बाद में मुझे फिर से ईमेल आया सत्ताईस फरवरी को, जिसमें लिखा हुआ था कि this is to inform you that your passport stamp is not available, hence kindly assist with the ticket copy. मैंने उनको क्लियरली स्टैम्प भेजा था, उसके बाद भी वो मुझसे टिकट कॉपी मांग रहे थे। और मैंने थर्टी जनवरी को ये सब शुरू किया था और तब तक उन्होंने ये सब कॉन्वर्जेशन में बिल्कुल बेकार के फालतू कॉन्वर्जेशन में उन्होंने पूरा एक महीना निकाल दिया था। सत्ताईस फरवरी को वो मुझे बोल रहे हैं कि आपका स्टैम्प विजिबल नहीं है, अवेलेबल नहीं है, तो आप हमें टिकट कॉपी भेजो एटसेट्रा एटसेट्रा। उसके बाद में एक महीना हो गया था तो मैं भी एकदम इरिटेटेड हो गई थी इन लोगों से, तो फिर मैंने छोड़ ही दिया था। उस टाइम तक मैं डिसाइड कर लिया था कि दो तीन महीने जो भी मुझे Canada में एक्स्ट्रा रहना है अभी, मैं अब इनकी policy नहीं लेने वाली हूँ, क्योंकि tata aig से भी मुझे ऐसे ही रिस्पॉन्स आ रहे थे और POLICY BAZAAR से भी मुझे ऐसे ही रिस्पॉन्स आ रहे थे। उसके बाद में इन्होंने मुझे एक मार्च को भी ऐसे ही ईमेल भेजा, सेम ईमेल जिसमें लिखा हुआ था कि स्टैंप नहीं है वो भेज दो। एंड फिर सेकेंड मार्च को भी इनका एक ऑटो जनरेटेड सा ईमेल आ गया था मेरे पास कि we try to contact you etcetera. तो इन्होंने मुझे थर्ड मार्च तक ऐसे ऐसे ईमेल्स भेजे कि we are waiting for response etcetera. Finally third March को इन्होंने मुझे क्वेरी हैज़ बीन रिजॉल्व करके मैसेज भेज दिया और इशू uh, में लिख दिया कि प्रोडक्ट रिलेटेड इशू है, प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड। तो इस तरीके से ये लोग काम करते हैं। अगर आप इस तरह से फंस जाते हो बाहर तो इनके ऊपर बिल्कुल रिलाई मत करो। अंदाजे से आप पहले से ही policy लेकर जाओ। अगर आपको थोड़ा भी लग रहा है कि आप पाँच महीने, चार महीने, दस महीने जितना भी रहने वाले हो उसके हिसाब से ही लेके जाओ, बिकॉज जैसा सपोर्ट मुझे POLICY BAZAAR और tata aig से मिला जब मैं वहाँ थी, तो मुझे बिल्कुल होप नहीं है इनके ऊपर। क्योंकि जब लोग हम इंडिया में नहीं रहते तो हम अपने फ़ोन को भी उतना यूज़ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो भी काफ़ी एक्सपेंसिव पड़ता है, तो डायरेक्टली इनके कस्टमर सर्विस पे भी हम लोग फ़ोन नहीं कर सकते हैं। और ईमेल पे तो आपने देख ही लिया ये लोग कैसा सपोर्ट देते हैं। प्रॉपर इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाने के बाद भी इन्होंने मेरा ये केस ये कह के क्लोज कर दिया कि इनको पूरा इन्फॉर्मेशन नहीं मिला। एक महीना तीन दिन इन्होंने लगाया, लेकिन उसका कोई भी आउटकम नहीं निकला। तो मैं बहुत ही डिसअपॉइंटेड थी POLICY BAZAAR से और tata aig से। मुझे ऐसा लगता है या तो आप डायरेक्ट कंपनी से ही अपना policy ले लो जब भी आप ट्रैवल करने जा रहे हो, या फिर आप पहले से डिसाइड करके जाओ, थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही ले लो अगर आपको थोड़ा भी लगता है कि आप एक्सटेंड कर सकते हो अपना ट्रैवल, क्योंकि ऐसे सपोर्ट के साथ में तो मुझे नहीं लगता कि आप वहाँ जाके बाद में एक्सटेंड कर पाओगे। तो ये था मेरा एक्सपीरियंस POLICY BAZAAR के साथ में और tata aig के साथ में। साथ में मिलते हैं नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए good bye and thank you.